ओम नमः शिवाय, जय माता रानी। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar totke। मैं हूं आपके साथ rimjhimsharma। दोस्तों, आज इस वीडियो में बहुत ही बार पूछे जाने वाले एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी उपाय मैं शेयर करने जा रही हूं। देखिए, कई सवाल जब भी मैं लाइव आती हूं तब भी बहुत सारे लोग जोड़कर ये पूछते हैं कि लड़कियों की शादी की तो बहुत सारे उपाय शेयर किए हैं आपने, लेकिन लड़कों की शादी में अगर बाधाएं आ रही है, विघ्न आ रही हैं, नहीं योग बन पा रहा है, तो किस प्रकार से इन विघ्न बाधाओं को दूर किया जाए और लड़के की शादी शीघ्र से शीघ्र हो सके। तो आज इस वीडियो में मैं कुछ ऐसे उपाय शेयर करूंगी जो सिर्फ लड़कों के लिए है और कुछ ऐसे उपाय जो लड़कों के साथ-साथ लड़कियां भी कर सकती हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा संपूर्ण जानकारियों के लिए। दोस्तों देखिए, शादी ब्याह में जब अड़चने आती है ना, तो लड़कियों में खास तौर पर ऐसा माना जाता है कि कुंडली में गुरु ग्रह जो हैं, गुरु बृहस्पति हैं, उनकी स्थिति में कहीं ना कहीं कुछ परेशानी है, जो सही पोजीशन होनी चाहिए, जिस घर में होने चाहिए, जहां से दृष्टि होती है, अगर वो ठीक नहीं है तो विवाह शादी में बाधाएं आती हैं। कई बार तो बार-बार बाधाएं आती हैं, कई बार मांगलिक दोष होता है, इसकी वजह से बाधाएं होती हैं, कई बार अन्य कई दोष होते हैं जिसकी वजह से बाधाएं होती हैं। उसी प्रकार लड़कों में भी है, लेकिन लड़कों में गुरु के साथ साथ शुक्र ग्रह की स्थिति को भी कुंडली में देखा जाता है। दोस्तों, अगर कुंडली में कोई दोष भी है तो उन दोषों को भी ठीक किया जा सकता है। हमारे सनातन धर्म में बहुत ही पुराने कुछ ऐसे उपाय हैं, कुछ ऐसे टोटके हैं जिसको अगर हम अपनाते हैं तो विघ्न बाधाएं दूर हो जाती है और जो ग्रहों की स्थिति होती है उस दोष को भी समाप्त करके योग बन जाते हैं। तो देखिए, अब विवाह शादियों का सीजन शुरू होने वाला है। लड़कों के लिए ही मैं पहले बता दूं, क्योंकि लड़कों के लिए सवाल जो हैं वो ज्यादातर आ रहे हैं, लड़कियों के तो बहुत सारे उपाय शेयर्ड हैं, इसीलिए तो लड़कों के लिए जो सबसे पहला कार्य करना है, अगर किन्हीं की विवाह शादी में दिक्कतें आ रही है तो वो स्वयं भी कर सकते हैं या उनके घर के बड़े बुजुर्ग हैं वो उनकी मदद करें और इस उपाय को करें। पहला तो देखिए, आपको भी भगवान शिव और माता पार्वती की संयुक्त रूप से पूजा करनी चाहिए। आप सोमवार के सोमवार भगवान शिव का अभिषेक करें और अभिषेक जब आप करते हैं ना, तो उस जल में शीघ्र विवाह की अपनी कामना को लेकर के थोड़ा सा केसर मिला दें। ऐसा करने से भी शीघ्र विवाह के योग बनते हैं। तो आपको ये एक कार्य है, ये एक उपाय है जो करना चाहिए। दूसरा, आपको जहां पर भी लड़के की शादी हो रही है आपके परिचित में, रिश्तेदारों में, वहां अगर आप जाते हैं, अगर नहीं भी जाने की इच्छा है तो जाएं। अगर आपकी शादी की इच्छा है, शादी आप चाहते हैं विघ्न बाधाओं को दूर कर जल्द हो, तो ऐसे में, और या परिजन हैं तो वो लेकर जाएं अपने बच्चे को, और जो लड़के का सेहरा होता है, लड़का सेहरा अपने सिर पर जब रखे हुए हो, विवाह के बाद आपको इस कार्य को करना चाहिए। जैसे लड़के की शादी हो गई और सेहरा उनके सिर पे है, तो उस समय ऐसे किसी भी लड़के को जिनकी शादी विवाह में अड़चने आ रही हैं उसके पास ले जाना चाहिए और लड़के का जिसकी अभी अभी शादी हुई है उसका सेहरा उतार करके उस लड़के के सिर पर लगाना चाहिए जिसकी शीघ्र विवाह में बाधाएं आ रही हैं और विवाह शादी में बाधाएं हैं, तो उनके सिर पर थोड़ी देर के लिए आप रख दें और वापस वो सेहरा फिर जिनकी शादी हुई है जिन लड़के की उनके सिर पर आप रख दें। तो इस प्रकार से करने से देखिए एक प्रकार का ये शगुन बनाना होता है, कह सकते हैं ये एक टोटका है जो कि बहुत पुराना एक टोटका है और बहुत ही कह सकते हैं बहुत लोगों ने इसे अपनाया है और इसका फल भी पाया है और शीघ्र विवाह के योग बने हैं वैसे लड़कों के। तो आपको ये टोटका एक बार जरूर अपनाना चाहिए जो हम बहुत पहले से करते आ रहे हैं और जिन चीजों पर हमें विश्वास होता है ना, वो एक सधा हुआ उपाय टोटका होता है, तो हम अगर अपनाते हैं तो फायदा भी हमें उसका बहुत शीघ्र मिलता है। अब लड़कियों के लिए भी इस तरह की बात है। अब लड़कियों के लिए यहीं पर इसी से जुड़ा हुआ एक टोटका है कि लड़कियां भी लड़कियों की शादी में जाएं, जो अपने पक्ष की उनकी जैसे कोई रिश्तेदार में लड़की की शादी हो रही है वहां पर जाएं और वहां पर उस लड़की से शादी के बाद, शादी के बाद जैसे लड़की है घर पर, घर पर ही होती है, विदाई एक दो दिन के बाद होती है, तो उस लड़की से जिन भी लड़की की शादी में अड़चने आ रही है उनका सिर, दोनों का सिर ऐसे करके टकराना चाहिए, जुड़ाना चाहिए। इससे भी ये भी एक टोटका है और बहुत पुरातन उपाय है जिसको अपनाने से बहुतों की शादी हुई है, तो आपको भी जरूर इसको करना चाहिए। लड़कियों के लिए यहीं पर एक दूसरा भी जो टोटका है वो मैं बता दूं कि जिस भी लड़की की शादी हो रही है तो मेहंदी की रस्म होती है, तो मेहंदी उसके हाथ पर लगाई जा रही है उसी मेहंदी से, जैसे कि मेहंदी की जो भी कूप है जिसे लगाई जा रही है कोन से, उसी कोन से उस लड़की के भी हाथ पर जिनकी शादी के लिए बाधाएं आ रही हों और चाहते हैं कि शीघ्र शादी हो, उनके हाथ पर भी मेहंदी लगानी चाहिए, रचानी चाहिए। इससे भी शीघ्र विवाह के योग बनते हैं। अब लड़कों के लिए एक अन्य उपाय मैं शेयर करूं। लड़कों को जिनकी भी विवाह शादी में दिक्कतें आ रही हैं उन्हें हर मंगलवार को हनुमान जी के मंदिर जाना चाहिए। हनुमान जी के मंदिर में जाकर के हनुमान जी की पूजा आराधना कीजिए। उसके बाद उनके माथे का लाल हनुमान जी जहां पर हो, मतलब जिन्हें सिंदूर का चोला अर्पित किया जाता है, तो उनके माथे से आप चाहें तो स्वयं ले लें, आप लड़के हैं तो आप स्वयं ले सकते हैं, तो आप माथे से उनका थोड़ा सा सिंदूर लें और राम सीता के चरणों में वो सिंदूर अर्पित कर दें। ऐसा आप 21 मंगलवार तक करें। तो ऐसा करने से भी विवाह शादी में जो बाधाएं आती हैं लड़कों की, वो बाधाएं दूर हो जाती हैं। तो इस उपाय को जरूर कीजिए।
अब दोनों के लिए मैं बता दूं, विवाह शादी में अगर किसी भी लड़के लड़कियों की बाधा आ रही है तो उन्हें अवॉइड करना चाहिए नीले और काले रंग के वस्त्र। कोशिश करें कि पीले रंग के वस्त्र ज्यादा पहने और गुरुवार के गुरुवार तो पीले रंग के वस्त्र जरूर पहने। नहाने के जल में गुरुवार के दिन आपको खास तौर पर थोड़ी सी हल्दी, एक चुटकी मिलाकर के नहाना चाहिए। ये लड़के और लड़कियों दोनों के लिए है। तो इस प्रकार से अगर आप करते हैं, ये छोटे-छोटे उपाय जो हैं अपनाते हैं, इससे आपके विवाह के योग बनते हैं, जो बाधाएं आ रही हैं वो दूर होती हैं। और देखिए, इससे अलग भी एक थोड़ी सी जानकारी मैं दे दूं कि कुंडली देखिए, कई बार क्या होता है ना कि विवाह शादी में कुंडली में कोई बड़ी दोष बाधा होती है तो उसकी वजह से भी होती है, तो उन बाधाओं दोषों का निवारण भी जरूर ज्योतिषीय परामर्श के बाद आपको करा लेना चाहिए। फिर टोटकों उपायों पर भी पूरा विश्वास, पूरी श्रद्धा के साथ करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप किसी के कहने पर कर रहे हैं और विश्वास और श्रद्धा की कमी है, तो ऐसे में ये चीजें लहती नहीं है, होती नहीं है। तो उम्मीद करती हूँ, बहुत दिनों से जो ये सवाल पूछे जा रहे थे कि लड़कों के लिए अलग से उपाय बताए, तो मैंने कोशिश की है ये कुछ सधे हुए उपाय टोटके जो कि सिर्फ और सिर्फ लड़कों के लिए है शेयर करूं। मांगलिक दोषों से निवारण के लिए चाहे लड़के हों या लड़कियां, अलग से एक वीडियो मैं शेयर करूंगी, उस वीडियो को भी जरूर देखिएगा। लड़कियों के लिए पहले से बहुत सारे उपाय मैंने शेयर किए हुए हैं, उन वीडियोस को भी जरूर देखिए। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, इस तरह की जानकारी आपको भी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता रानी, हर हर महादेव।